हलो फ्रेंड्स नमस्कार आज के इस वीडियो में हम आपको पूरे च्छत की पाइपिंग दिखा रहे हैं जरासल यह पाइपिंग करने में साम हो गई थी इसलिए थोड़ा सा धुंधला है उसके लिए हम आप लोगों से छमा चाहेंगे यह जो एरिया में हम चल रहे हैं यह हमारा बार्जा है छत का छत के बार्जे की सभी स्पोर्ट लाइट हम आपको दिखा रहे हैं यह पाइपिंग हुई है अम्बुच सर्मा के घर पे यहां पर थोड़ा सा एक लाइट की बेवस्था थी इसलिए थोड़ा सा उजाला है यह पुरा बार्जे का सीन है जिसमें इस्पोर्ट लाइट पड़ी हुई है और इसके पहले वीडियो में हमने आपको दिखाया था कि इस्पोर्ट लाइट और फैन बाक्स में किस तरीक जाता है ताकि उसमें कि बालू रेती और शिमेंट गिट्टी की मात्रा उसमें न जाए कहीं पाइब लिकेज नहों तो यह पूरा डाइग्राम है घर का यह जो हमारा फैन बाक्स है यहां से राइट साइड में जो हमने डाउन किया है, यह में सपलाई के लिए वायर था और यहां पे डिस्टिप्यूशन बाक्स रहेगा और यहां पे जो जक्सन नहीं लगा अगें उसको पेंडिंग में रखता हुआ है यह दोनों जक्सन के जगह पर इसपोर्ट लाइट दोपीज कम हो गया था हुआ कि लगेगा और यह हमारा फाइन बाक्स है फाइन बाक्स से स्विच बोर्ड में डाउन हुआ है और एक दूसरे से हर जगह मिला दिया गया है ताकि जो भी हमारा सरकीट का वायर है खुब आराम से जिधर से चाहें उधर से पास हो सके अब जो एक एक पाइप कहीं कहीं पर आपको दिख रही है उपर की तरह खड़ी हुई है यह टीवी केबल के लिए हैं टीवी केबल का स्विच बोर्ड हमें जहां देना होता है वहां पर हम एक पाइप उपर के लिए लग और यह जो हमारा फाइन बॉक्स है फाइन बॉक्स से हमने स्विच बोर्ड में लिया है पाइपिक और इस्पोर्ट लाइट बॉक्स में गया है बारजे में जो लाइट निकली है वहां पे जाके मिला है तो यह पूरा डाइग्राम हमें लगता है आपको समझ में आ गया होग झाल झाल झाल